What's in a name that which we call a rose by any other name would smell just as sweet. यानी नाम में क्या ही रखा है, हम गुलाब को किसी भी नाम से पुकारें उसकी सुगंध जस की तस रहेगी। शेक्सपियर ने अगर एक कोटेशन दी तो यूं ही नहीं कही थी, मजबूत लॉजिक था उनके पास। लेकिन हम जैसे ही Pakistan का नाम लेते हैं उनका लॉजिक दम तोड़ देता है और इसके भी एक नहीं अनंत कारण है। नमस्कार, आप देख रहे हैं TFI, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अवनीश तिवारी आपको बताऊंगा कि कैसे कुंठित Pakistan को मोदी के मिसाइल यानी हमारे विदेश मंत्री एस Jaishankar ने संयुक्त राष्ट्र में करारा तमाचा जड़ा है। दरअसल भारत को यूएनएससी का स्थायी सदस्य बनाने की मांग के बीच पाकिस्तानी विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो ने कहा था कि कश्मीर का मुद्दा अब भी सुलझा नहीं है। यदि आप बहुपक्षवाद की सफलता देखना चाहते हैं तो कश्मीर के मुद्दे पर आप यूएनएससी के प्रस्ताव को लागू करने की अनुमति दे सकते हैं। आप साबित कर सकते हैं कि बहुपक्षवाद सफल होगा। आप ये साबित करें कि आपकी अध्यक्षता में यूएनएससी हमारे क्षेत्र में शांति ला सकता है। बस फिर क्या था, पाकिस्तानी विदेश मंत्री के इस बयान के बाद पूरी दुनिया ने Jaishankar का रौद्र रूप देखा। इस Jaishankar ने कहा कि जो देश ओसामा बिन लादेन की मेहमानबाजी कर रहा था, जिसने अपने पड़ोसी की संसद पर हमला किया, वो यूएन जैसे शक्तिशाली मंच पर उपदेश देने के काबिल नहीं है। साथ ही उन्होंने यूएन में वीटो लगाकर Pakistan के आतंकियों को बचाने वाले चीन की भी जमकर क्लास लगाई। उन्होंने कहा, स्वाभाविक तौर पर हम आज मल्टीलेटरलिज्म के सुधारों पर फोकस कर रहे हैं। हमारा अपना अपना नजरिया हो सकता है, लेकिन एक आम राय बन रही है, कम से कम इसमें हमें ज्यादा देर नहीं करनी चाहिए। दुनिया टेररिज्म के खिलाफ संघर्ष कर रही है और ऐसे दौर में कुछ लोग आतंकी हमलों को अंजाम देने वालों, साजिश रचने वालों को सही ठहरा रहे हैं, उन्हें बचाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंचों का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। विदेश मंत्री ने कहा, हम रास्तों की तलाश कर रहे हैं, तब हमें ऐसे खतरों को नॉर्मल करने की कोशिशों को स्वीकार नहीं करना चाहिए। अभी तक यह सवाल नहीं उठा है कि जिस चीज को पूरी दुनिया स्वीकार नहीं कर रही उसे न्यायोचित बताने की कोशिश क्यों हो रही है। यह क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म आतंकवाद को बढ़ावा देने वालों पर भी लागू होता है। ज्ञात हो कि Pakistan तो आतंकी फैक्ट्री है ही, लेकिन चीन हमेशा से ही आतंकियों का समर्थन करते आया है। उन्हें संयुक्त राष्ट्र में अपने वीटो का इस्तेमाल कर बचाते आया है, जिसे लेकर भारत ने हमेशा ही विरोध जताया है। इसके अलावा Pakistan अक्सर वैश्विक मंचों पर कश्मीर को लेकर बयानबाजी करता रहता है और इस बार भी उसने वही किया। लेकिन Jaishankar ने इस बार Pakistan के साथ साथ उसके आका यानी चीन की भी बजा कर रख दी। वैश्विक मंच पर बिलावल भुट्टो के आंखों के सामने Jaishankar अपनी बात रख रहे थे, लेकिन उनके शब्द बाण भुट्टो के साथ साथ पाकिस्तानी सरकार को भी छलनी कर रहे थे। संयुक्त राष्ट्र में Pakistan को मरहम लगाने वाले ड्रैगन को Jaishankar ने नथ दिया। साथ ही यह भी स्पष्ट कर दिया कि आतंकियों को पनाह देने वालों का नाम भले ही एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से कैसे भी करके हट गया है, लेकिन उनके मूल में क्या है या उनकी मंशा क्या है उसे पूरी दुनिया काफी अच्छे से समझ रही है। आपको बता दें कि इस दिसंबर के लास्ट में 15 सदस्यीय संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएनएससी के निर्वाचित सदस्य के रूप में भारत का दो वर्ष का कार्यकाल पूरा होने वाला है। इसके ठीक पहले विदेश मंत्री एस Jaishankar आतंकवाद रोधी दो बैठकों की अध्यक्षता के लिए मंगलवार को संयुक्त राष्ट्र पहुंचे थे। भारत ने सुरक्षा परिषद की बारी बारी से सौंपी जाने वाली मासिक अध्यक्षता एक दिसंबर को संभाली थी। अगस्त 2021 के बाद यह दूसरी बार है जब भारत यूएनएससी सदस्य के रूप में दो वर्ष के अपने कार्यकाल के दौरान परिषद की अध्यक्षता कर रहा है।